Hi everyone, I am Aditi Rana, आज complete करेंगे chapter 9, class 6, NCRT history, so let's begin Traders, Kings and Pilgrims, यह आपके chapter का नाम है, यानि कि व्यापारी, राजा और तीर्थियात्री Firstly, बात करेंगे traders and ancient trade, traders यनि कि व्यापारियों के बारे में अब हम देखेंगे और ancient trade, पुराने समय में व्यापार किस तरीके से होता है ये जानेंगे Firstly, the question arises, who are traders? सबसे पहले बताते हैं कि traders क्या होता है People who buy things where they are made and sell them somewhere else व्यापारी वो लोग होते हैं जो चीजों को वहाँ खरीते हैं जहां पे वो बनती हैं उनका निर्माढ होता है और बाकी जगाओं पे जा जाके दूसरी जगाओं पे जाकर उन्हें महेंगे दामों पर बेश देती हैं How do we know about ancient trade? पुराने समय में व्यापार किस तरीके से होता था और किन-किन चीजों का होता था हमें इनके बारे में पता कैसे चलता है We know about them from different kinds of finding जो हमें different अफशेश मिलने हैं archaeologists को उनके द्वारा हमें इनके बारे में पता पड़ता है Firstly बात करेंगे NBPW means northern black polished wear ये हमें इसके अफशेश मिले हैं in different parts of the subcontinent subcontinent के different different हिस्तों में हमें इनके अफशेश मिले हैं This fine pottery especially bowels and plates were found at several archaeological sites throughout the subcontinent यानि कि उत्तर के काले polish वाले ये बरतन हमें अलग-अलग स्थानों पर प्राप्त हुएं यानि कि पुराने समय में जो traders थे व्यापारी था वो इन बरतनों का trade करते थे ये हमें इन अफशेशों से ग्यात होता है traders may have carried them from places where they were made to sell them at other places तो इन अफशेशों से हम ये idea लगा सकते हैं कि हो सकते हैं व्यापारियों इने बहां से कम दाम पे खरीदा हो जहां इनका निर्माड होता था और फिर इने बाकी जगाओं पे महेंगे दाम में जाके बेच दिया होगा और हमें क्या मिला है हमें मिले हैं roman coins so south india was famous for gold spices especially black paper and precious stone जो south india है हमारे इंडिया का जो दक्षिर चोर है वो सोने के लिए मसालों के लिए खासतोर पर काली मिर्च और कीमती पत्तरों के लिए उस समय में बहुत प्रसेद था people was very valued in the roman empire जो काली मिर्च और रोम के समाज में उसकी बहुत ज़दा मांग थी तो उसे black gold कहा जाता था यानि की काला सोना कहा जाता था how do we know हमें इसके बारे में कैसे पता चलता है के पुराने समय में जो भारत था दक्षिन भारत था उसका व्यपार होता था मसालो का gold का precious stone का रोम के साथ हमें कैसे पता पड़ता है because many roman gold coins have been found in south india क्योंकि भारत में roman सिक्के मिले हैं इसे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि उन दिनों रोम के साथ हमारा अच्छा व्यपार चल रहा था उन्हें मसाले सेल करते थे return में वह हमें gold coins में पे करते थे trader carried many of these goods to Rome जो व्यपारी थी वह अपने साथ बहुत सारे goods को लेके जाते थे जिनकी रोम में demand होती थी वह Indian goods जिनकी रोम में demand होती थी वह व्यपारी अपने साथ वहां तक लेके जाते थे अब लेके जाते थे तो यानि कि किसी रास्ते से जाते होंगे किस तरीके से जाते थे वो देखते हैं इन ships by sea या तो वो समुद्र के रास्ते से जाते थे और carvans by land यानि कि जमीन के रास्ते से भी जाते थे यहाँ पे एक poem लिखी हुई है see this is an example of sangam literature यहाँ पे एक poem लिखी हुई है कि किस तरीके से व्यपार किया जाता था इसकी explanation भी है short के व्यपार के हमें जो प्रमान मिले हैं वो sangam कविताओं में मिले हैं वहाँ पे वर्णन किया गया है कि समुद्री जहाजों पर कैसे लाद के समान ले जाता था या तेज तरह घोडों की पीठों पे लाद के जाया जाता था काली मिर्च की गठ्रियों को हिमाले से रतन प्राप्त होता था था उनका भी ट्रेड किस तरीके से किया जाता था यह सब आपको इस poem में देखने को मिलेगा description नेक्स्ट बात करते हैं ट्रेड रूट्स ट्रेडर एक्सप्लोड सेवरल सी रूट्स व्यापारी क्योंकि उन्हें बार बार आना पड़ता था ठीक है समुद्री रास्तों से इस वज़े से उन्होंने बहुत सारे समुद्री रास्तों की कोज कर ली ठीक है कौन सा रूट उन्हें शॉट पड़ेगा कम ट्रेवल करके वह व्यापार कर सकते हैं और उन्हें प्रॉफिट मिलेगा सम उन्होंने ऐसे रास्तों का पता लगाया जो बिल्कुल समुद्र के किनारे चलते थे ठीक है अधर रूट्स वर एक्रॉस दा अरेबियन सी और बे ऑफ बेंगॉल कुछ रास्ते ऐसे थे जो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी को पार करते हुए वो क्रॉस करते थे इन रूट्स एक्रॉस दा अरेबियन सी और बे ऑफ बिंगॉल सेलर्स टुक एडवांटेज ऑफ दा मानसून विंड जो सेलर होते थे जो नाविक होते थे वे मानसून क कि हवा का फायदा उठाकर अपनी यात्रा को जल्दी पूरा कर लेते थे यानि कि वो वेट करते थे कि हम तब ट्रैवल करेंगे जब मानसून विंड आने का समय होगा क्योंकि जो विंड है अगर आप विंड के ही डारेक्शन में जा रहे हैं तो वो क्या करती है आपकी जर त्रीका या अरप के पूर्व तट से किया है और उन्हें कहां तक जाना है उन्हें वेस्टन कोस्ट पर जाना है सब कॉंटिनेंट के तो वो क्या करते थे साथ वेस्ट मानसून विंड के साथ ट्रैवल करते थे इससे क्या होता था उनकी नाव को पुश मिलता था विंड से और वो easily अपनी यात्रा को complete करते थे but steady ships had to be built for these long journey लेकिन इस तरह की यात्राओं में बहुत दिनों बहुत महीनों का समय लगता है इसलिए वो ऐसी ships का निर्मान करते थे जो काफी मजबूत होती थी और काफी दिनों तक पानी में आराम से रह सकती थी next is kings and ancient trade अब हम देखेंगे राजाओं की क्या भूमिक आती पुराने समय में जो व्यपार होता था उसमे controlling natural resources राजाओं की जो राज जो होते थे जो सीमाए होती थी उसके अंदर जो भी natural resources आती थी वो उन्हें control करते थे so the question is what are natural resources natural resources है क्या हमें प्राकर्ती से जो भी चीजें मिलती हैं वो ही natural resources होती है the southern half of the subcontinent is marked by a long coast line जो उप महादीव का दक्षनी भाग है बहाँ पे बहुत बड़ा तटिये छेतर है इस तरह का हिस्सा है न तो यहाँ पे तटिये छेतर है समुदर के पास की जमीन है ठीक है there are also hills, plateau and river valleys यहाँ पे पहाड भी है पठार भी है और नदी के द्वारा नदी के बहाँ के द्वारा बने हुए मैदान भी है the river valley of kaveri is the most fertile अगर हम बात करें तो जो नदियां है उनके द्वारा जो मैदानी लाके बने है न तो जो कावेरी नदी की वज़े से मैदानी लाका बना है वहां की जो भूमी है वो बहुत ज़्यादा उपजाओ है ठीक है यानि की जो fertile land होती थी और ऐसी land होती थी जहां पे बहुत सारी प्राकरतिक खनेज हमें मिलते थे उन सब को राजा कंट्रोल करते थे the question arise why control these natural resources क्यों उन्हें जरूवत थी इन natural resources को कंट्रोल करने की because chiefs and kings who control the river valleys and coasts become rich and powerful क्योंकि जो मैदानी इलाके होते थे उपजाओ या तट्ये इलाके होते थे उन पे जो भी control काता था चाहें वो कोई सरदार हो या राजा हो तो उसकी संपती में काफी इजाफा होता था और वो धीरे धीरे तागतवर बनता जाता था next बात करेंगे मुविंदार संगम poems mention the मुविंदार संगम कविताओं में हमें मुविंदार की चर्चाएं मिलती है मुविंदार एक तमिल वर्ड है जिसका मतलब होता है three chiefs यह है एक तमिल भाशा का शब्द है जिसका मतलब है तीन मुखिया it was used for the head of the three ruling family इसका प्रयोग तीन मुखियाओं के लिए किया गया है जो की तीन royal family से बिलॉंग करते थे चोल, चेर और पांडे इस त्री ruling families become powerful in South India 2300 years ago लगबग 2300 साल पहले जो डक्षन भारत है बहां पे ये तीनों families बहुती जादा शक्तिशाली थी how did moving the control ये किस तरीके से control करते थे अपने राज को अपनी territory को each of these three chiefs had two centers of power one on the coast and another one inlet इन तीनों मुखियाओं के पास अपने अपने दो सत्ता के केंद्र होते थे ठीके एक तो होता था coastal area ऐसी जमीन जो समुद्र के पास होती थी और दूसरी क्या होती थी इन लेंड होती थी ऐसी भूमी जो काफी उपजाओं होती थी और चारों तरफ से जमीन से गिरी होती थी of these six cities क्यूंकि देखें तीन लोग हैं और तीनों पे दो दो मुखिय केंद्र हैं तो क्या हुआ six cities हो गई two were important इस तरह के छे केंद्रों में से जो बहुत ज़ादा important है वो है आपके पुहार एन कावेरी पटनम पोर्स ओफ चोला ठीक है यहां पे चोलो का साशन होता था मदुराई capital ओफ पांडयास दूसरी बात करते हैं मदुराई की तो वो पांडयों की राजधानी थी the chief did not collect regular taxes तो यह जो चोलास थे जो पांडयास थे यह regular basis पे टेक्स को नहीं collect करते थे कि एक fix time पे month के या साल के fix time पे आपको tax देना है ऐसे नहीं collect करते थे instead they demanded and receive gifts from people यह लोग क्या करते थे नियमित कर नहीं लेते थे उसकी बजाए उपहारों की मांग करते थे they also went on military expenditure and collected tribute from the neighboring areas कभी कभी यह सैनिक अभिहानों पर भी निकल परते थे और आसपास के इलाखों से शुल्क वसूल करते थे tax को collect करते थे regular basis पे नहीं करते थे अपने according time to time करते थे they kept some wealth and distributed the rest amongst their supporters इन में से थोड़ा धन वो अपने पास रखते थे बाकी अपने supporters में अपने शुप चिंतकों के बीच में distribute कर देते थे many poets whose composition are found in the संगम collection अनेक संगम कवी हैं जिनोंने इन मुखियाओं की इन राजाओं की प्रसंशार में कविताएं लिखी हैं और बदले में उन्हें कीमती हीरे जवारात, सोना, घोड़े, हांती ये सब दिया जाता था इस तरीके से wealth distribute होती थी The rise of new ruler Around 200 years later a dynasty known as the Satvahanas became powerful in western India लगबग 200 वर्षों के बाद पश्यम भारत में Satvahan नामक राजवन्श का प्रभाव बढ़ गया The most important ruler of the Satvahanas was Gautamiputr Satkarani जो Satvahana थे उनका समसे प्रमुक जो राचा था उसका नाम था Gautamiputr Satkarani He sent his army to the eastern, western and southern coast इन्होंने अपनी सेना को पूरवी पश्यमी तथा दक्षिनी तटो पर भेजा था We know about him from an inscription composed on behalf of his mother Gautamiputrashree इनके बारे में हमें इनकी मा Gautamiputrashree के द्वारा एक जो अभी लेग था उससे पता पढ़ता है The Satvahana rulers were also known as the lord of the Dakshina path Means the route lead to the south जो Satvahana साशक थे उन्हें दक्षिन पत के स्वामी के नाम से भी जाना जाता था क्योंकि दक्षिन मतलब south and path means रास्ता दक्षिना path का शाब्दी करता है दक्षिन की ओर जाने वाला रास्ता दक्षिना path was also the name used for the entire southern reason पूरे दक्षिनी जेत के लिए भी हम यही नाम इस्तिमाल काते थे दक्षिना बनाती थी और ज्यादा powerful बनाती थी let us take the example of silk root चलिए silk root का यहाँ पर example लेते हैं तो बात कते है importance of silk silk is a highly valued fabric in most society because of its high rich glossy color and smooth texture जो silk है जो रेशम है यह अपने चमकीले रंग अपनी चिकनी मुलायम बनावट की वज़े से समाध में बहुती जादा कीमती माना जाता था more ever making silk is a complicated process और जो रेशम का कपड़ा है उसे तयार करना एक जटल प्रक्रिया है एक मुश्किल प्रक्रिया है इसलिए भी यह बहुत ज़दा कीमती था raw silk has to be extracted from the cocoon of silk worm spun into thread and then woven into cloth क्योंकि पहले क्या करते थे रेशम के कीड़ों से कच्चा करेशम निकाल कर हम उसमें से धागा बनाते थे और उसके बाद उस धागे से कपड़ा बनता था next is silk root technique of making silk were first invented in China around 7000 years ago सबसे पहले जो silk बनाने की तकनीक थी उसका अविशकार चीन में हुआ तक करीब 7000 साल पहले this method remained a closely guarded secret for several thousands of years इस नतकनीक को चीन के रहने वाले लोगों ने हजारों साल तक बाकी दुनिया से छेपा कर रखा several people who went from China to distant lands on foot horseback or on camels carried silk with them जो लोग चीन से आते थे यानि कि जो व्यापारीगर वहां से आते थे पैदल आते थे गोडों पर या उंठों पर आते थे और दूर दूर जगाओं तक travel करते थे वो अपने साथ रेशम के कपड़े लेके जाते थे the path they followed came to be known as silk route और जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे चाहें वो पैदल हो, horse के साथ हो या camels के साथ हो जिस route से ये यात्रा करते थे बाकी के स्थानों पे उसी route को silk route के नाम से जाना जाता है ये इतना प्रसिद्द की हुआ silk was valuable and a secret to make क्योंकि silk बहुती कीमती था और इसे बनाना एक रहसे था Chinese ruler sent gifts of silk to ruler in Iran and West Asia from there the knowledge of silk spread further west कभी कभी जो चीन के साशक थे वो इरान में और पशिमी एशिया के राजाओं को उपहार के तौर पर क्या करते थे, silk के बने हुए कपड़े sand करते थे तो इस वज़े से जो silk था ना वो popular हो गया क्योंकि उसके बारे में जो जानकारी थी वो और west की side spread हो गई, fell गई About 2000 years ago, wearing silk became the fashion in rulers and rich people of Rome करीब 2000 साल पहले की बात है कि जो रूम के साशक थे और जो धनी लोग थे वो silk के कपड़े पहनते थे, यह एक fashion था, क्योंकि silk क्या था, बहुत ही valuable था, कीमती था Silk and silk route Silk was very expensive because it had to be brought all the way from China Silk जो है वो बहुत ही महंगा था, उसकी कीमत बहुत जादा थी, इसलिए सिर्फ rich लोग या साशक लोग उसे पहनते थे क्योंकि इसे चीन से लाना पड़ता था, जो की बहुत लंबा रास्ता है The roads were dangerous and tedious crossing mountains and desert जो रास्ता है वो इतना मुश्किलों से भारता पहाडों को, रेगस्तानों को cross करते हुए लाया जाता था, इसलिए इसकी कीमत बहुत जादा थी People living along the route often demands payment for allowing traders to pass through जो silk route पे लोग रहते थे, वो क्या करते थे, tax वसूलते थे, एक payment लेते थे और तब traders को, यानि की वैपारियों को वहाँ से जाने देते थे Some kings tried to control large portion of the route, कुछ जो साशक थे उन्होंने क्या किया था, silk route के बड़े-बड़े हिस्सों पे अपना control करके रखा था They could benefit from taxes, tributes and gifts that were brought by traders तो जो यात्रा कर रहे हैं वैपारी होते थे न, ये इन राजाओं को tax देते थे या फिर तौफे देते थे और उसके बाद ये route क्रॉस करते थे In return, they often protected the traders who passed through their kingdoms from attacks by roberts बड़े में राजा क्या करता था, कि उसके लिए वैपारी gifts लाते थे, tax देते थे और बड़े में राजा क्या करता था, कि जब ये रास्ते से गुजरते थे तो वो देखता था कि इन्हें लुटे रे, आक्रमर ना करें, इनसे इनका समान ना चीके, attack ना करें Next is Kushans, the best known of the rulers who control the Silk Root were the Kushans, Silk Root पर नियंतर रखने वाले साशकों में जो सबसे प्रसिद्ध हैं, वो कौन है? Kushan The Kushan ruled over Central Asia and Northwest India around 2000 years ago, लगबग 2000 साल पहले मद्ध एशिया तता पश्यम जो भारत का भाग है, वहाँ पे इन्होंने साशन किया There are two major centers of power, यहां पेशावर और जो मत्रा है, यह इनके दो मुखे सक्तिशाली केंद्र थे Next, इनके साशन काल में Silk Root की एक साखा तीद, वो मद्ध एशिया यानि कि Central Asia से होकर सिंदू नदी के मुहाने तक जाती थी यानि कि Indus River के माउस तक जाती थी और वहाँ से जहाज द्वारा रेशम जो है ना, Silk है वो पश्यम की ओर, Roman Empire तक पहुँचाया जाता था Next is Change in Religion, यानि कि धर में इस समय क्या-क्या परिवर्तियन हुए Spread of Buddhism and Bhakti Movement जिसे हम अब देखेंगे one by one खुषाना, the most famous खुषान ruler, कनिश्क ruled over 1900 years ago, सबसे जो famous राज़ा था कुषानों का वो था कनिश्क और उसने करीब 1900 साल तक साशन किया था He organized a Buddhist council where scholars met and discussed important matters कनिश्क राज़ा ने क्या किया था, बौध परिशत क्या गठन किया था, जिसमें सब जो विद्वान लोग थे, वो इकत्रित होते थे एक साथ आके क्या करते थे, important topics पर विचार विमश करते थे अश्व घोष was a poet in कनिश्क court, he composed a biography of the बुद्धा दा बुद्ध चरित बौध की जीवनी है, भगवान बौध की जीवनी बौध की जीवनी बौध चरित जिसका आपको यहां पर इमेज दिखाये गया है इसकी रचना करी थी कवी अश्व घोष ने जो की कनिश्क राजा के दरबार में रहते थे अश्व घोष और बुद्धिस स्कॉलर नाव बिगन राइटिंग इन संस्कृत यह है वह समें था जब बौध धर्म की एक नई धारा माहयान का विकास हुआ इट है टू डिस्टिंग फीचर्स की दो मुख विशेशता थी फर्स्ट वस स्टैचू अफ बुद्धा एंड सेकंड इस बिलीफ इन बौधी सत्वा तो अब हम देखते हैं कि पहले किस तरह की प्रैक्टिस होती थी बुद्धिस में और बाद में क्या चेंजिस आए अर्लियर बुद्धा's presence in sculptures was shown by using certain sign not statue पहले की जो मूर्तियां बनाई जाती थी वहाँ पे भगवान बौध की जो इस्तिती थी उनकी presence थी उन्हें संकेतों के माध्यम से यानि कि symbols का use करके दर्शाय जाता था उनकी statue नहीं बनाई जाती थी as you can see this image यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है कि पहले की image है तो यहाँ पे tree depict किया है उस people tree का depiction है यहाँ पे जिसके नीचे उन्हें enlightenment हुआ था ठीक है यहाँ उस people के पेड की मूर्ती दिखाई गई है जहाँ पे उन्हें ग्यान की प्राप्ती हुई थी ठीक है तो इन मेंसे ज़्यादा था थी वो तो मत्रूरा में बनाई गई थी और कुछ थी वो तक्षीला में बनाई गई थी as you can say अब क्या change हुआ अब इनके statue बनने लगे ओके next दिखते हैं belief in bodhi sattva पहले bodhi sattva में belief नहीं होता था लोग उसे अपनाते नहीं थे लेकिन अब bodhi sattva में लोगों की आस्ता बढ़ गई थी अब देखते हैं कि bodhi sattva होता क्या है people who have attained enlightenment they could live in complete isolation and meditation in peace instead of doing that they remain in the world to teach and help other bodhi sattva उन्हें कहा जाता है ऐसे लोग जिने ग्यान की प्राप्टी हो गई है और उसके बाद उनके पास option है कि वो एकांतवास कर सकते हैं अकेले रह सकते हैं और ध्यान साधना कर सकते हैं लेकिन इसके बजाए वो दूसरा option choose करते हैं यानि कि ऐसा करने के बजाए वे लोगों को सीख्षा देते हैं उनकी मदद करते हैं जो common man होता है आम आदमी होता है उसकी help करते हैं और सानसारिक परिवेश में ही रहकर उनको सीख्षित करते हैं दीरे दीरे जो बौधी सत्व की पूजा थी वो काफी लोग प्रिय हो गई और पूरे मद्दे एशिया चीन और बाद में कोरिय जापान तक भी फैल गई further spread of buddhism buddhism has also spread to western and southern India बौध धर्म का जो प्रसाद था धीरे धीरे ये फैले लगा पशिम और दक्षिन भारत में भी dozen of caves in hills were hollowed out for monks to live in यहाँ पे क्या हुआ बहुत भिक्चों के रहने के लिए पहाडों में से बहुत सारी गुफाओं का निर्माण किया गया these were hollowed on the orders of kings, queens, merchants and farmers इन गुफाओं को जो निर्माण था वो राजा रानियों के आदेशों पर हुआ था या जो बड़े व्यापारी या जो किसान थे वो अपनी जमीन दे रेती थे और वहाँ पे निर्माण होता था these caves were often located near passes through the western ghats इन में से जो जादा तर गुफाओं है वो पश्यम घाट के दर्रों के पास बनाई गई थी there were also roads that connect ports on the coast with cities in the Deccan therefore important roads for trade and traders डक्कन के शहरों में और तटों के जो समुद्र बंदर ग्रहते यानि कि जो coastal area था वहां से जो road main शहर तक connect होती थी उनके पास इनको बनाया गया था इन गुफाओं को बनाया गया था traders probably held in these caves monasteries during their travel तो हो सकता है जब व्यापारी लोग आते थे वो अपनी यात्रक कर रहे होते थे ठीक है coastal area से जब वो आते थे किसी भी journey को complete करने के लिए तो वो आते होंगे इन मठों में और गुफाओं में रुक के विश्राम करते होंगे बुद्धिस्म also spread south eastward तो travelers के साथ क्या होता है जब भी मुसाफिर आते हैं व्यापारी आते हैं तो उनके साथ चीज़े travel करते हैं तो बुद्धिस्म भी spread हुआ कहां पे हुआ दक्षिर पूर्व की और और ज्यादा भी मैं यह इस्ट एसिया इंकलूडिंग इंडोनेशिया तो श्री लंका मियानमर थाइलेंड साउथ-east एसिया और इंडोनेशिया में भी यह है spread हुआ in these area the older form of buddhism called therwaad buddhism was more popular लेकिन in area में जो buddhism practice किया जाता था और जो popular था buddhism का form वो कै था पुराना वाला form था जिसका नाम है ठेरवाद नामक बहुत धर्म का यहां पे जो आरंबिक रूप था इन चेट्रों में बहुत जाद प्रचलिथा नेक्स भक्ती मुवमेंट अराउंड इस ताइम वर्शिप ऑफ सर्टेन डाइटी इसी समय की बात है कि कुछ देवी देवताओं की पूजा का चलंग चल गया इस डाइटी इंक्लूद लॉर्ड शिवा विष्णू और गॉड़ेस दुर्गा विच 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 भक्ती एन आइडिया विच विच वेरी पॉपलर आइट इस ताइम इन देवी देताओं की जो पूजा थी वो भक्ती परंपरा के माध्यम से की जाती थी और भक्ती उस समय काफी लोग प्रेव परंपरा बन गई थी भक्ती परसन्स डिवोशन टू हिज और हर चूज़न भक्ती क्या है किसी देवी या देवता के प्रती शाधा आस्ता को ही भक्ती कहते हैं एनिवन रिच, पुवर, हाई और लो कास्ट, मैन और वुमेन कुड फॉलो दा पाथ और भक्ती, पहले क्या होता था, नीची जाती के लोग हैं, औरते हैं, उन्हें हक नहीं होता था, अनुष्ठान कराने का, यगे करवाने का, लेकिन भक्ती परंपरा की सबसे बेस्ट बात क्या है, कि भक्ती का पत सब के लिए खुलाता, चाहें वो इनसान निर्धन हो, धनी हो, किसी उची जाती का हो, नीची जाती का हो, चाहें वो महला हो, या पुरुशर सभी भक्ती कर सकते थे, इसमें भग्वान श्री कृष्ण अपने भक्त और सखा अर्जन को कहते हैं, कि सबी धर्मों को छोड़कर वे भग्वान कृष्ण की शरण में आ जाए, इसमें क्या मना जाता था, कि अगर भक्त अपने आराद देवी देता कि सच्चे मन से पूजा करता है, तो वे उसे उसी रूप में दर्शन देंगे, जिसमें वे उन्हें देखना चाहता है, यानि कि आप उन्हें एक ट्री के रूप में देखते हो, एक शेर के रूप में देखते हो, भगवान के रूप में देखते हो, या इंसान के रूप में देखते हो, आप जिस तरीके से अपने देवता की पुजा करोगे, अगर सचे मन से करोगे, तो वो उसी रूप में आपको दर्शन देंगे. इंस्पाइड बाइ दिस आर्टिस मेड ब्यूटिफुल इमेज़ औफ दियर डाइटी जैसे जैसे ये विचार समाज में स्वीकृति मिली स्विचार को, तो कलाकरों ने देवी देवता हो कि एक से बढ़कर खुबसूरत मूर्थियां बनाई, यानि कि भक्त जिस रूप में देखना चाते थे भगवान को उस रूपों में उनकी मूर्थियां बनाई गई, यानि कि जो डिवोटी है, यानि कि जो डिवोटी है, जो भक्त है वो भगवान को प्यार करेगा, उनकी केर करेगा, बदले में जो भगवान है वो भी क्या करेंगे, उसे लव और केर प्रोवाइड करेंगे, भग्त भगवान के प्रति अपनी आस्तर दिखाता है और भगवान भी उसके साथ अपना एश्वर सुक समरिदी भगवत का मतलब क्या होता है भगवान से इसका मतलब है वो व्यक्ति वो इंसान जो अपना वैभव अपना फॉर्चन अपना गुडलग दूसरे के साथ बांटता है beliefs in bhakti this system of bhakti emphases on devotion individual worship of a god and goddess not performing elaborate sacrifices यह जो bhakti system थी यह परंपरा इसलिए इतनी प्रक्षित थी क्योंकि यहाँ पर क्याता भक्ती परंपरा जोर देती थी थी कि थी कि आपको devotion करना है आपको आस्ता दिखानी है भगवान के प्रती ठीक है यह व्यक्तिगत पुझा थी यानि कि आप अकेले कर सकते हैं ऐसा नहीं कि आपको गुरुप में करना है and आडंबरों से दूर थी कि ऐसा नहीं कि आपको बली देनी है इस तरह की चीज़ेस में included नहीं थी इसलिए यह लोगों को बहुत पसंद थी भक्ति, temples and art because these deities were special, their images were placed in special home these special homes are what we describe as temple क्योंकि यह देवी देवता थे, यह विशेश सम्मान पाते थे इसलिए जो उनकी मूर्दियां थी उन्हें भी विशेश जगावां पर रखा जाता था जिन्हें मंदर कहते हैं भक्ति inspired some of the best expression in art जो कला कार्थे उन्होंने भी भक्ति को भहुत सारी चीजों से प्रिजेंट किया है poetry के थूँ प्रिजेंट किया है, architect के थूँ प्रिजेंट किया है, sculptures के थूँ प्रिजेंट किया है वहाँ एक शांदर मूर्ती मिली है विश्नु भगवान के वरहा रूप की तो यह जो इस्टेचू है एक special form है जब विश्नु जी ने वरहा का अफ्तार लिया था according to the पुरानाज विश्नु तुक दा फॉर्म अफ बोर to rescue the earth which had sank into the water पुरानों के अनुसार जब जल में प्रत्वी डूप गई थी तो उसे बचाने के लिए विश्नु भगवान ने यह अफ्तार लिया था the earth is depicted as a woman यहाँ प्रत्वी को एक स्रीकिये रूप में दर्शाया गया है next is pilgrims, man and woman who undertake journeys to holy places in order to worship now what is the connection between traders and pilgrims as traders travel to distance land in caravals and ships pilgrims often travel क्योंकि व्यापारी लोग एक काफिले में यानि कि बहुत सारे लोग group में travel करते थे या फिर जहाजों में travel करते थे दूर्दूर की यात्रा करते थे जो तीर्थ यात्री होते थे जो pilgrims होते थे यह भी इनी के साथ travel करते थे the best known of these are Chinese Buddhist pilgrims भारत की यात्रा पर आए चीनी बहुत तीर्थ यात्री हैं जिनकी जर्नी काफी प्रसीद है यहाँ पर तीन लोगों का description दिया हुआ है first is Fashian he came to the subcontinent 1600 years ago यह करीब 1600 साल पहले आये थे भारत next is Yon Tsang he came to the subcontinent 1400 years ago and the last one is I It Singh he came 1350 years ago they came to visit places associated with the life of Buddha as well as famous monasteries यह सब क्यों आयते बौद के जीवन से जुड़ी हुई चीजों को देखने के लिए और उनके प्रसिद मठों को देखने के लिए भारत आये थे each of these pilgrims left an account of his journey इन में से प्रतेक तीर्थ यात्री ने अपनी अपनी यात्रा का वर्णन लिखा है they rate on the dangers they encounter on their years of travel the countries and monasteries they visited and the book they carried back with them इन्होंने क्या क्या लिखा है इन्होंने लिखा है कि जब हमने इतना travel किया तो हमें क्या क्या रास्ते में मुश्किले आई हमने कौन कौन से मट देखे उनके बारे में लिखा है और इन किताबों के बारे में भी लिखा है जो उन्होंने यहाँ पर पढ़ी होंगी या अप लेंड रूट से जा सकते हो तो लेंड रूट से गए उत्तर पशिम और मद्ध एशिया से होकर ये चीन वापस जाने करों ने रास्ता चूस किया इन्होंने क्या किया सोने चांदी और चंदन की लकडी से बनी हुई बौधी की प्रतमाई अपने साथ रखी और सोला सो से जादा पांडूली पी यानि की ऐसी बुक्स जो हातों से लिखी हुई थी उन्हें काक जो कलेक्शन अपने साथ रखा हुआ था जिनने 20 गुडों के उपर लाद करी अपने साथ ले जा रहे थे अरॉंड 50 मैनुस्क्रिप्ट वर लॉस्ट वेन दा बोट इन विच ही वस क्रॉसिंग दा इंदस कैपसाइज यानि की जब आधा रास्ता तो इन्होंने लेंड का कवर किया हॉर्सेस के साथ ठीक है 20 हॉर्सेस पे इन्होंने अपना लगेज लाद रखा था और आधा रास् हो गई जब इनकी नाव पलट गई he spent the rest of his life translating and remaining manuscript from Sanskrit to Chinese इन्होंने अपना जो बाकी का सारा जीवन था बदल दिया इन manuscript को Sanskrit से चीनी भाशा में translate करने में next as you can see this image depiction from NCRT book तो यहां पे दिखाया गया है के long dangerous routes पे जो travel कते थे तो किती मुश्किले होती थी यहां पे explanation है वो मैं पढ़ देती हूँ अपने यात्रा बंगाल से शुरू करी थी किसने शुरू करी थी फाश्यान ने शुरू करी थी फिर व्यापारियों के जहाज पर चड़े और दो दिनों के बाद समुदरी तुफान में भस गए व्यापारियों ने अपने जहाज को डुबान लाएते, statues लाएते, उन्हें नहीं फैका और उन्हें अपने साथ रखा, 13 दिनों के बाद ये आंधी तुफान रुका और फिर ये जावा पहुंचे और वहां से 90 दिन ने और लगे, यानि कि 5 महीने का लगबक समय लगा तब ये चीन वापस पहुंच पाई, यानि कि पु उनिक सेंटर और बुद्धिस्ट लर्निंग, ये एक उनिक सेंटर ता बुद्धिस्ट लर्निंग, इसका भी मैं क्या पढ़ती हूँ, एक्सिपरनेशन पढ़ देती हूँ, छ्वें तसांग ने नालंदा के बारे में लिखा है, यहां के जो सिक्षक थे, उनकी योगिता ता बुद्धि में वे सबसे आगे थे, और बौध के उपदेशों का वे पूरी इमानदारी से पालन करते थे, मट के नियम काफी सक्त होते थे, लेकिन वहां पे सभी को उन्हें मानना कंपलसरी होता था, पूरे दिन बाद विवाद चलते थे, यानि कि डिसकशन चलते थे इसमें जो यंग लोग हैं, ओल्ड लोग हैं, वो सभी पाटिस्पेट कर सकते थे, अगर कोई नया इंसान एंटर करता था नालंदा यूनिवरस्टी में, तो जो गेट कीपर था, वो सभी लोगों से कठिन प्रश्न पूछता था, अगर किसी को अंदर जाना है, तो उसके क गडली उतर दे पाते थे, सारे उसके कौशन का सही से, उनी को सिफ अंदर जाना एलाउड करता था, मीनवाइल ऐल्सवेर, उसी समय कहीं और पे क्या हो रहा था, अराउंड 2000 एर्स एगो, क्रिश्यानिटी एमर्ज इन वेस्ट एशिया करीब 2000 साल पहले पश्यमेशिया में इसाई धर्म का उद्य हुआ, यानि कि स्टार्टिंग हुई, जीजिस क्राइस्ट वस बॉर्ण इन बैथलियम, और इट वस दे पार्ट एम्पार, जो जीजिस क्राइस्ट है, जो ईसा मसी है, उनका जनम हुआ था, बैथलियम में, जो उस समय रोमन समराज का हिस्सा था, जीजिस क्राइस्ट टीचिंग, इन्होंने कहा कि दूसरों को प्यार करना चाहिए, उन पे विश्वास दिखाना चाहिए, और जिस तरीके से आप चाहते हो कि लोग आपसे ट्रीट करें, उसी तरह के से आपको भी उन्हें ट्रीट करना चाहिए, इसा मसी के उपदेश थे, वो जन साधारन लोगों को बहुत पसंद आए, और दीरे दीरे ये पशिम एशिया, एफ्रीका और यूरोप में भी फैल गए, Christianity in India, the first preachers came from West Asia to the west coast of the subcontinent within 100 years of Christ's death, इसा मसी के मृत्यों के 100 सालों के अंदर ही भारते उप महादीप के पशिम तरपर सबसे पहले इसाई धर्म परचारक पशिम एशिया से आए थे, The Christians of Kerala are known as Syrian Christians because they come from West Asia, Kerala के जो इसाई हैं उन्हें सीरियाई इसाई कहा जाता है क्योंकि संभर्त ये पशिम एशिया से आए थे, they are amongst the oldest Christian community in the world क्योंकि यह देश के सबसे पुराने इसाईों में से एक है, with this we cover this chapter, thanks for watching.